Hello guys, आज की इस वीडियो में हम लोग neet के 10 साल के सवाल करेंगे जो कि ray optics से आए हैं बेटा। तो without wasting any time start करते हैं 2023 का सवाल। और हाँ, अगर हमारे चैनल से अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं सब्सक्राइब बटन दबा के। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। NEET 2023 का सवाल ये है कि हमारे पास in given figure shown here, what is the equivalent focal length of the combination of the lenses? Assume that all the layers are thin. देखो बेटा, ये जो कॉम्बिनेशन है इसका हमको क्या निकालना है, बेसिकली इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालना है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पे, इस डायग्राम को मैं इस डायग्राम को तीन अलग अलग डायग्राम में क्या बना सकता हूँ, क्या कुछ इस तरह से। ये हमारा बेटा पहला डायग्राम हो गया, कुछ इस तरह से डायग्राम हो गया, और कुछ हमारे पास इस तरह से डायग्राम हो गया। क्या तीनों का ये जो कॉम्बिनेशन है बेटा, क्या इसको कंबाइन करेंगे तो ये हो जाएगा ना, क्या ये बन जाएगा? तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है बेटा 1.6, और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.5, और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.6, और सबके रेडियस ऑफ, सबका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो कितना है 20 सेंटीमीटर। ऑलराइट, तो अगर हम एज्यूम करें बेटा कि इसका फोकल लेंथ एफ वन और इसका फोकल लेंथ एफ टू, इसका फोकल लेंथ एफ टू मान लिए, करेक्ट है, और इसका फोकल लेंथ कुछ ना कुछ एफ थ्री होगा। तो हमको एफ इक्विवेलेंट निकालना है। तो एफ इक्विवेलेंट निकालना बहुत आसान है। तो सबसे पहले हम लोग एफ वन निकालते हैं। तो बेसिकली जो फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है बेटा, mu lens upon mu surrounding minus one, one upon R one minus one upon R two, correct है क्या? अब देखो यहाँ ध्यान से कि यहाँ पे अगर हमको फोकल लेंथ 1 निकालना है, यानी इस वाले लेंस का अगर हमको फोकल लेंथ निकालना है, इस वाले लेंस के लिए अगर हम बात करें बेटा, तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा, फॉर्मूला रखेंगे, म्यू लेंस कितना है 1.6 अपॉन 1 म्यू सराउंडिंग, ठीक है ना, माइनस ऑफ 1, और रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर, पहला रेडियस ऑफ कर्वेचर ये होगा जो कि क्या होगा इन्फिनिटी, और माइनस ऑफ ये कितना हो जाएगा 20, करेक्ट है क्या? तो यहाँ से आपका एफ वन आ जाएगा बेटा, एफ वन आ जाएगा यहाँ से आपका, सीधा सीधा जब कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा आपका, अ, two hundred, two hundred upon six, correct है क्या? उसी तरह से यहाँ पे अगर हम इस वाले लेंस का अगर फोकल लेंथ निकालें, इस वाले लेंस के लिए अगर फोकल लेंथ निकालें तो फिर से वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्या होगा one upon F two is equal to, one upon F two is equal to mu lens कितना है 1.5 अपॉन सराउंडिंग कितना है 1 माइनस 1, 1 अपॉन आर वन कितना आएगा, 1 अपॉन आर वन कितना होगा, ये हो जाएगा इस सरफेस के लिए, इस सरफेस के लिए कितना हो जाएगा प्लस ऑफ 20 माइनस इस सरफेस के लिए हो जाएगा माइनस ऑफ 20, करेक्ट है क्या? ये आ जाएगा माइनस ऑफ 20, करेक्ट है। जैसे यहाँ से आप एफ टू सॉल्व करोगे ये आएगा आपके पास 20 सेंटीमीटर, करेक्ट है क्या? अब देखो ये ध्यान से, ये वाला जो लेंस है, ये लेंस, ये वाला जो लेंस है, ये जो लेंस है सिमिलर टू, सिमिलर टू ये लेंस है, सिमिलर टू क्या है ये लेंस, इसका मतलब हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि एफ थ्री भी जो होगा हमारा, हम कह सकते हैं कि एफ, एफ थ्री जो होगा हमारा, एफ थ्री भी होगा हमारा कितना, minus of two hundred upon six. तो अगर इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालना है, अगर हमको इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालना है तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ कैसे निकलता है बेटा, one upon F equivalent is equal to one upon F one plus one upon F two plus one upon F three. अगर इससे ज़्यादा होता तो फिर हम लोग यहाँ पे और कुछ ले लेते हैं ना, तो चूंकि हमारे पास तीन, तीन लेंस है तो हम लोग यहीं तक रखेंगे। तो हमारे पास एफ इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, वन अपॉन एफ वन का वैल्यू कितना है, ये आ जाएगा six upon two hundred minus के साथ। फिर कितना है एफ टू का वैल्यू, एफ टू का वैल्यू है ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा one upon twenty plus of, फिर से कितना है minus of six hundred upon two hundred. जब इसका एलसीएम लोगे तो ये कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा, और ये कितना आ जाएगा माइनस ऑफ ट्वेल्व, और ये कितना आ जाएगा प्लस ऑफ टू, तो ये आ जाएगा आपके पास minus of ten upon two hundred. तो इसको सॉल्यूशन करोगे तो ये आ जाएगा माइनस वन अपॉन हंड्रेड। ये वन अपॉन हंड्रेड जो आया बेटा वो one upon focal length equivalent है, तो एफ इक्विवेलेंट आ जाएगा minus of ten hundred, hundred centimetre, minus of hundred centimetre. देखते हैं कौन सा ऑप्शन होगा, option number second is the correct. Next सवाल NEET 2022 का, a biconvex lens has a radius, radii of, uh, curvature 20 centimeter each. If the refractive index of the material of the lens is 1.5, the power of the lens, power of the lens पूछा है बेटा, और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर भी देखा है, साथ ही साथ आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी दे रखा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग लेंस मेकर फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, और लेंस मेकर फार्मूला कहता है one upon F is equal to, is equal to mu lens upon mu surrounding minus one into one upon R one minus one upon R two. I hope कि ये फार्मूला आपको याद होगा। अब इसका फोकल लेंथ निकालना है हमको, तो one upon F as it is छोड़ देंगे। म्यू लेंस कितना है वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे क्या ले लेंगे वन पॉइंट फाइव। म्यू सराउंडिंग कितना है वन है, ठीक है ना, माइनस ऑफ क्या करेंगे वन करेंगे। अब इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर। बाई कॉन्वेक्स लेंस कुछ इस तरह से होगा, बाई कॉन्वेक्स लेंस कुछ इस तरह से होगा, बाई कॉन्वेक्स लेंस इस तरह से होगा। इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर, इसको आर वन मान लेते हैं और इसको are to मान लेते हैं, और यहाँ पे आर वन और are to क्या दे रखा है बेटा, बराबर देखा है, और ये आर के बराबर है, और यहाँ पे इसका वैल्यू है ट्वेंटी सेंटीमीटर, करेक्ट है क्या। तो यहाँ पे लेंगे हम लोग बेटा, यहाँ पे लेंगे one upon twenty minus of minus of minus of again minus of minus of one upon minus of twenty, क्योंकि ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा, ठीक है ना, अगर लाइट रेस इधर से जा रहा है तो इसका मतलब, इसका मतलब ये डायरेक्शन पॉजिटिव हुआ और ये नेगेटिव हुआ। तो अब देखो इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव, और इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर वो क्या होगा, वो नेगेटिव होगा। तो यहाँ पे हमने इस तरह से कुछ वैल्यूज को रख दिया है, ठीक है ना। तो वन अपॉन एफ कितना आ गया, ये जीरो पॉइंट फाइव आ गया, और ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा माइनस माइनस कितना होगा, प्लस हो जाएगा, ये टू अपॉन कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, करेक्ट। और वन अपॉन एफ का जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, वन अपॉन एफ का वैल्यू आ जाएगा कितना, आ, अगर उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, वन अपॉन टेन आ जाएगा, ठीक है ना। और फिर एफ का जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा आपका बेटा ट्वेंटी सेंटीमीटर, करेक्ट है क्या। यानी फोकल लेंथ कितना निकल गया हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब पावर निकालने के लिए बोल रहा है तो पावर का फॉर्मूला होता है one upon focal length in metre, बहुत इंपॉर्टेंट है। पावर का फॉर्मूला क्या है, one upon focal length in metre. तो पावर जो निकलेगा वो हमारा क्या निकलेगा, फोकल लेंथ मीटर में है तो उसको क्या करना पड़ेगा, सॉरी सेंटीमीटर में है तो उसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हंड्रेड कहाँ चला जाएगा, ऊपर, ठीक है ना। और फोकल लेंथ कैसा आया बेटा, पॉजिटिव। तो यहाँ पे हमारा पा-, हमारे पास जो पावर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, फाइव डायोप्टर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है। नेक्स्ट सवाल बेटा NEET 2021 का है, ठीक है ना। आइए देखते हैं। A point object is placed at a distance of 60 centimetre. एक पॉइंट ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा गया है, कितना centimetre, 60 centimetre from the convex lens of focal length 30 centimeter. If the plane mirror were put perpendicular to the principal axis of the lens at a distance of 40 centimeter from it, the final image would be formed at a distance of. Final image पता करना है कि कहाँ पे बनेगा। इसका फोकल लेंथ कितना दे रखा है बेटा, इसका फोकल लेंथ दे रखा है 30 सेंटीमीटर, करेक्ट है क्या। फोकल लेंथ कितना दे रखा है, 30 सेंटीमीटर, वो भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा चूंकि कॉन्वेक्स लेंस है। तो अगर हमको इमेज डिस्टेंस निकालना है तो सीधा सीधा क्या करेंगे, one upon V one upon U is equal to one upon F. Lens formula इस्तेमाल कर लेंगे, one upon V minus one upon U, object distance कितना है 60 या माइनस सिक्सटी, माइनस सिक्सटी है ना, और फोकल लेंथ कितना है वन अपॉन थर्टी। यहाँ से आपका वी कितना आ जाएगा, जब सॉल्यूशन करोगे तो ये आ जाएगा बेटा 60 सेंटीमीटर प्लस ऑफ 60 सेंटीमीटर। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका इमेज बनेगा वो कहाँ बनेगा, 60 सेंटीमीटर इस लेंस से, 60 सेंटीमीटर इस लेंस से आपका क्या बनेगा, इमेज बनेगा। तो बताइए आपका जो इमेज बनेगा वो यहाँ पे कुछ बनेगा, करेक्ट है क्या, और यहाँ पे इमेज बनेगा, और चूंकि यहाँ पे मिरर से क्या होगा बेटा, रिफ्रैक्शन करके बनेगा, कुछ इस तरह से रिफ्रैक्शन करके बनेगा। तो अब देखो 40 60 सेंटीमीटर है तो इसका मतलब 40 सेंटीमीटर पर क्या लगा हुआ है, मिरर लगा हुआ है। तो ये जो इमेज बनाएगा यहाँ पे बनाएगा which will be virtual in nature, which will be virtual in nature. तो 20 centimetre from the plane, 20 centimetre, 20 centimetre from the plane of mirror, it would be the virtual image. तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा NEET 2020 का, an object is placed on a principal axis of a concave mirror at a distance of 1.5 F, F is the focal length, the image will be at. देखो कितना आसान क्वेश्चन है। कोई भी आपके पास क्या है, कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर कुछ इस तरह से होता है, है ना। कॉन्केव मिरर का बताइए फोकल लेंथ क्या होगा, फोकल लेंथ नेगेटिव होगा तो इसको क्या मान लेंगे बेटा, एफ, क्योंकि दे रखा है focal length of the mirror. और यू क्या हो जाएगा, यू दे रखा है माइनस वन पॉइंट फाइव एफ, है ना, माइनस वन पॉइंट फाइव एफ। तो बताओ वी कितना होगा, तो हम लोग मिरर फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, one upon V plus one upon U is equal to one upon F. तो अगर ये फार्मूला को इस्तेमाल करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, one upon V minus of minus सॉरी प्लस आ जाएगा फार्मूला के अनुसार और माइनस आ जाएगा बेटा, क्योंकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है नेगेटिव, ये आ जाएगा 1.5 F is equal to one upon minus F. उधर लेके जाएंगे तो ये कितना आएगा वन अपॉन we और ये आ जाएगा वन अपॉन एफ माइनस के साथ इधर जाएगा तो ये कितना आ जाएगा पॉजिटिव आ जाएगा 1.5 एफ, ठीक है ना। अगर इसका एलसीएम हम लोग कितना ले लें, थ्री एफ ले लें, ये आ जाएगा माइनस थ्री और ये आ जाएगा प्लस टू, ये आ जाएगा minus one upon three F और ये वन अपॉन वी का वैल्यू है तो वी का जो वैल्यू आएगा वो आएगा माइनस ऑफ थ्री एफ। तो ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट सवाल बेटा NEET 2019 का है, total internal reflection when the angle of incident is equal to the critical angle for the pair of media in contact, what is the angle of refraction. तो देखो बेटा ध्यान से कि हमारा क्रिटिकल एंगल क्या होता है। क्रिटिकल एंगल वो एंगल होता है जिसपे अगर हम लोग कोई भी लाइट रेज इंसिडेंट करते हैं पेयर ऑफ मीडिया पे, चाहिए ये एंगल कितना है बेटा, क्रिटिकल एंगल होता है। अगर इस एंगल पे अगर हमारा, अ, लाइट इंसिडेंट हुआ तो रिफ्रैक्टेड लाइट, तो हमारा रिफ्रैक्टेड लाइट जो है इस सरफेस के क्या हो जाता है, हमारा पैरेलल हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि आर बराबर कितना हो जाएगा बेटा 90। अब चूंकि बोल रहा है यहाँ पर कि जो क्रिटिकल एंगल है वही आपका एंगल ऑफ क्या हो जाए बेटा, इंसिडेंट हो जाए, तो हम कह, क्या कहेंगे, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना हो जाएगा 90। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, fourth option is the correct answer. Next सवाल बेटा 2019 में फिर से पूछा गया यहाँ पे, two similar thin equiconvex lens of focal length of F each are kept coaxially in contact with each other such that the focal length of the combination is F1। ठीक है, दो लेंसेज हैं उसको कोएक्सियली रखा गया इन कॉन्टैक्ट और दोनों का जो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ है वो कितना है बेटा F1, वो कितना है F1 है, करेक्ट है क्या? ठीक है, ये कितना आ गया आपका F1 है equivalent length, equivalent focal length. When space between two lenses is filled with glycerine which has the same refractive index as that of glass, then the equivalent focal length is f2, then find ratio of f1 is to f2। देखो बेटा यहाँ ध्यान से कि हमारे पास क्या था, एक कोई लेंस है, मान लेते हैं क्या है हमारे पास, एक लेंस है, है ना, कुछ इस तरह से हमारे पास क्या है, लेंस है। इस तरह से क्या होगा हमारे पास एक लेंस है, कुछ इस तरह से हमारे पास क्या है बेटा, एक लेंस, ठीक है, और ये लेंस और दो लेंस है बेसिकली कुछ इस तरह से, है ना, एक लेंस ये हुआ और एक लेंस ये हुआ, दोनों सिमिलर टाइप का लेंसेज है, दोनों क्या है बेटा सिमिलर, यानी इसका भी फोकल लेंथ एफ और इसका भी फोकल लेंथ एफ है, और दोनों को एक दूसरे से क्या रखा हुआ है, कांटेक्ट में रखा हुआ है। तो बताओ एफ इक्विवेलेंट अगर इसके लिए निकालना चाहे तो एफ इक्विवेलेंट कितना आएगा, One upon F plus one upon F, ये लिखेंगे one upon F plus one upon F लिखेंगे कुछ इस तरह से, क्योंकि इसका भी फोकल लेंथ कितना है एफ और इसका भी फोकल लेंथ एफ है, तो एफ इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ से एफ अपॉन टू आ जाएगा, करेक्ट है क्या। यानी फोकल लेंथ जो आया इक्विवेलेंट पहले केस में कितना आया बेटा, एफ अपॉन टू, करेक्ट है क्या। अब देखो यहाँ पे सिंगल लेंस का फोकल लेंथ कितना दे रखा है, सिंगल लेंस का फोकल लेंथ कितना है, सिंगल लेंस का फोकल लेंथ कितना है बेटा एफ। लेट सपोज यहाँ पे को इक्वी कन्वेक्स लेंस है, इसका मतलब इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, सेम होगा। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंस का कितना दे रखा है बेटा 1.5, क्योंकि जो ग्लिसरीन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वही ग्लास का भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, है ना। तो अब देखो यहाँ ध्यान से, ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.5, तो अगर हम वन अपॉन एफ यानी इस पर्टिकुलर लेंस का अगर हम लिखना चाहें फोकल लेंथ कितना आएगा बेटा one upon F mu lens, mu lens का वैल्यू कितना है, फार्मूला होता है mu lens upon mu surrounding minus one, one upon R one minus one upon R two, कुछ इस तरह से होता है हमारा। इस फोकल, इस लेंस का फोकल लेंथ कितना है वन अपॉन एफ, है ना, एफ के जगह हम लोग इस लेंस का फोकल, फोकल लेंथ रख दिए। म्यू लेंस कितना है 1.5 minus of one, radius of curvature कितना है आर, ठीक है ना, minus of minus of R, क्योंकि दोनों का रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है सेम है, ठीक है। तो यहाँ से focal length one upon focal length का जो वैल्यू आएगा वो आएगा 0.5 और यहाँ आ जाएगा बेटा टू अपॉन आर. तो यहाँ से फोकल लेंथ कितना है बेटा आर के आर आ गया, फोकल लेंथ कितना आया आर आ गया, यानी फोकल लेंथ जो है वो होगा बेटा इस लेंस का जो कर्वेचर होगा वो उसके बराबर होगा। अब क्या बोल रहा है कि ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है आपका, ये जो पोर्शन है इसमें हमने क्या भर दिया, ग्लिसरीन भर दिया। क्या भर दिया बेटा, ग्लिसरीन भर दिया। तो अब देखो यहाँ ध्यान से, तो हमारा अब कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह से बनेगा, अब हमारा कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह से बनेगा, देखना ध्यान से, कुछ इस तरह से बनेगा, इस तरह से कुछ बनेगा, इस तरह से कुछ बनेगा। अब देखो यहाँ ध्यान से, और ये बीच वाला जो पार्ट है, ये जो बीच वाला पार्ट है वो क्या है बेटा, वो ग्लिसरीन का है। वो क्या है, ग्लिसरीन का। आपका ये लेंस नंबर वन है और ये लेंस नंबर क्या है टू, ठीक है ना। अब देखो क्या मैं इसी को अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ क्या, क्या मैं इसी को अलग अलग पार्ट में क्या कर सकता हूँ, डिवाइड कर सकता हूँ क्या। ये हो गया पहला लेंस, ये हो गया दूसरा लेंस और ये हो गया हमारा तीसरा लेंस। इसका फोकल लेंथ आपको एफ दे, दे रखा है और इसका भी फोकल लेंथ एफ है। तो क्या मैं इसका फोकल लेंथ निकाल लूँ, इसका फोकल लेंथ निकाल लूँ, तो इसको क्या मान लिया बेटा एफ डैश। इसका फोकल लेंथ कुछ होगा पता नहीं है अभी हम लोग को, तो एफ डैश कैसे निकलेगा बेटा, वन अपॉन, फिर से वही लेंस मेकर फार्मूला लगाएंगे, one upon F dash is equal to, is equal to mu lens यानी म्यू ग्लिसरीन, इसमें क्या भरा है ग्लिसरीन, और ग्लिसरीन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.5, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 1.5 माइनस ऑफ 1, और रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, सबका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है आर, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्या दे रखा है बेटा इक्वी कन्वेक्स लेंस है, है ना। तो यहाँ क्या आ जाएगा, one upon minus R minus of one upon R, क्योंकि ये रेडियस ऑफ कर्वेचर इसका क्या होगा बेटा, नेगेटिव, और ये क्या होगा बेटा, पॉजिटिव, ठीक है ना। तो यहाँ हमने रख दिया, तो यहाँ से वन अपॉन एफ डैश कितना आया, zero point five into minus of two upon R. तो एफ डैश का वैल्यू आया बेटा माइनस आर, कितना आया बेटा, माइनस आर. और हम लोग जानते हैं क्या आर जो है वो एफ के बराबर है, तो हम यहाँ से क्या कहेंगे, एफ डैश जो आया वो हमारा कितना आ गया, माइनस ऑफ एफ यहाँ से, ठीक है ना। तो इसका मतलब हमको तीनों का क्या मिल गया, तीनों का क्या मिल गया बेटा, फोकल लेंथ मिल गया। तो अब एफ इक्विवेलेंट निकालते हैं, तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट तीनों कंबाइंड के लिए कितना आएगा, one upon F plus plus one upon minus F plus of one upon F. तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एफ इक्विवेलेंट कितना आ गया, एफ इक्विवेलेंट आएगा वन अपॉन एफ। ये किसके लिए आया, जब ग्लिसरीन डाल दिया तब जाके इक्विवेलेंट फोकल लेंथ कितना आया। अब रेशियो क्या पूछ रहा है, F equivalent one upon F equivalent two, तो कितना आया था बेटा, पहला पहला आया था हमारे पास कितना, ये F upon two, F upon two, और अभी कितना आया, अभी आया एफ इक्विवेलेंट कितना आया, यहाँ से अगर हम लिखना चाहें एफ इक्विवेलेंट टू कितना आया बेटा, एफ आया। तो इसको क्या करेंगे, एफ से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा वन अपॉन टू, और वही रेशियो कितना हो जाएगा वन इस टू टू। तो ऑप्शन देखते हैं वन इस टू टू है कि नहीं है, यस, और one one is to two is the correct answer. Next सवाल बेटा NEET 2018 का, the refractive index of a material of a prism is root two and the angle of prism is thirty degree. One of the two refracting surfaces of the prism is made, made a ma-, uh, made a mirror to, uh, inward by silver coating. A beam of monochromatic light entering a prism from other faces will retrace its path after reflection from the silver surface if the angle of incident of the prism is. देखो बेटा क्या बोल रहा है, कोई भी एक प्रिज्म है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है रूट टू और उसका प्रिज्म एंगल कितना है तीस degree. One of the face, one of the refracting surfaces of the prism made mirror, मतलब कोई भी एक, अ, सरफेस को मिरर की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, मिरर बना दे रहे हैं हम लोग, और जब उस, अ, मिरर पे लाइट पड़ता है तो, अ, लाइट क्या होता है बेटा, रिट्रेस हो जाता है। तो आपको ये सिचुएशन बेटा कुछ इस तरह से आपको याद रखना होगा बेटा, ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार, हालांकि ये क्लास इलास्ट्रेशन में बहुत बार लिया होगा आप, ठीक है ना। तो मान लो बेटा ये प्रिज्म है और ये हमारे पास क्या है, कुछ इस तरह से हमारे पास एक साइड क्या किया बेटा, इसका सिल्वर कर दिया गया, और ये प्रिज्म एंगल कितना है हमारा, प्रिज्म एंगल इज थर्टी डिग्री, और प्रिज्म एंगल कितना है हमारा थर्टी डिग्री, और हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है रूट टू। मान लो कि ये इस सरफेस पे क्या हो गया बेटा, नॉर्मल हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ से एक लाइट आता है कुछ इस डायरेक्शन में, ये एंगल बनाता है बेटा आई, और ये लाइट रिफ्रैक्ट होके इसके रिट्रेस हो जाता है। रिट्रेस होने का मतलब है कि लाइट रेज इस सरफेस पे कैसे फॉल होगा बेटा, परपेंडिकुलरली फॉल होगा, तभी तो रिट्रेस कर पाएगा लाइट। प्लेन मिरर क्या करता है, लाइट को तभी रिट्रेस करता है जब उस पर फॉल कैसा होता है, परपेंडिकुलरली फॉल होता है, है ना। तो ये एंगल हो जाएगा हमारा कितना बेटा, आर, ठीक है ना। अब देखो यहाँ ध्यान से, ये 90 है, ये 30 है, तो ये कितना हो जाएगा बेटा 60, और ये कितना हो जाएगा, आर का वैल्यू 30 हो जाएगा। तो अब बताओ यहाँ से म्यू वन साइन आई, क्या इस सरफेस पर स्नेल्स लॉ लगा सकते हैं? Mu one sine I mu two sine of R, mu one कितना है बेटा 1, साइन आई का वैल्यू निकालना है हमको, है ना, किसका वैल्यू निकालना है, साइन आई का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगा आपका बेटा, ये वैल्यू साइन आई, और यहाँ म्यू टू का क्या है रूट टू, और साइन आर का वैल्यू कितना हो जाएगा साइन ऑफ 30। तो यहाँ से साइन आई जो है वो कितना निकल के आएगा one upon root two, correct है क्या, क्योंकि साइन जो होता है वो वन बाई टू होता है, तो रूट टू को डिवाइड करेंगे टू से तो ये आ जाएगा वन बाई रूट टू। तो आई का मतलब कितना हो गया बेटा 45, ठीक है ना। Sine I is equal to one by root two, इसका मतलब आई का वैल्यू कितना हो गया 45। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा, करेक्ट है क्या। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हम लोग जानेंगे करना क्या है, ठीक है। ऑलराइट, आई होप कि समझ में आ रहा होगा बेटा, ठीक है ना। An object is placed at a distance of 40 centimetre from the concave mirror of focal length कितना 15 centimetre. If the object is displaced through a 20 centimetre towards the mirror, the displacement of the image will be, ठीक है ना। पहले केस में क्या कर रहा है बेटा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है हमारा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस में पहले वाले केस में कितना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है, यू हमारा कितना है बेटा माइनस ऑफ 40। कौन सा मिरर है, कॉन्केव मिरर है, तो फोकल लेंथ कितना है 15 सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसका इमेज डिस्टेंस निकाल लेंगे पहले वाले के लिए, पहले कंडीशन के लिए, है ना। तो इमेज डिस्टेंस कितना होता है, U F U minus F, correct है क्या। यू का वैल्यू कितना है हमारे पास माइनस फोर्टी, और एफ का वैल्यू कितना है माइनस ऑफ, माइनस ऑफ फिफ्टीन, कितना है माइनस ऑफ फिफ्टीन। और यहाँ क्या लिखेंगे यू, यू का वैल्यू कितना minus fourteen minus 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 क्या हो जाएगा प्लस, प्लस ऑफ फिफ्टीन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपके पास कितना बेटा, ये हो जाएगा फोर्टी इंटू फिफ्टीन, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हो गया, और यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस ऑफ ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ये कट जाएगा तीन बार में, ये कट जाएगा पाँच बार में, और ये कट जाएगा आठ बार में। तो ये आ गया माइनस ऑफ ट्वेंटी फोर, यानी वी वन का वैल्यू कितना आया आपके पास माइनस ऑफ ट्वेंटी फोर। जब क्या बोल रहा है, अब क्या बोल रहा है, object is displace by the distance of twenty centimetre towards mirror. अब हमारा यू बदल जाएगा क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट जो है कितना खिसका गया, खिसक गया वो 20 सेंटीमीटर टुवर्ड्स मिरर। अब जो यू हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा 20 सेंटीमीटर। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और फोकल लेंथ तो वही रहेगा minus of fifteen, minus of माइनस ऑफ 15 सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब यहाँ से हम लोग क्या निकाल लेंगे, वी टू, वी टू को फार्मूला फिर से हम लोग वी का फार्मूला क्या लिखेंगे, U F U minus F, correct है क्या, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पे क्या आएगा, यू कितना है हमारे पास माइनस ट्वेंटी, फोकल लेंथ कितना है माइनस, माइनस ऑफ पंद्रह, माइनस ऑफ पंद्रह अपॉन यू कितना है हमारा, U is basically minus twenty, F कितना आ जाएगा हमारा पंद्रह आ जाएगा प्लस का, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, क्योंकि फोकल लेंथ कॉनकेव मिरर का क्या होता है नेगेटिव। ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और यहाँ आ जाएगा हमारे पास माइनस पाँच, तो ये कितना बार में कटेगा चार बार में, ये आ जाएगा बेटा माइनस ऑफ सिक्सटी, यानी वी टू कितना आ गया हमारा माइनस सिक्सटी और वी वन कितना आया ट्वेंटी फोर। तो हमको बेटा क्या निकालना है, इमेज कितना शिफ्ट कर जाएगा। तो basically V one V two क्या है हमारा इमेज का पोजीशन है, तो हम लोग क्या करेंगे V two minus of V one करेंगे तो ये कितना आ जाएगा minus of sixty minus of minus of twenty four, तो ये आ जाएगा आपके पास बेटा माइनस ऑफ थर्टी सिक्स, कितना आ जाएगा माइनस ऑफ थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स माइनस में गया तो ये किधर जाएगा बेटा अवे फ्रॉम द मिरर जाएगा, यानी thirty six away from the mirror is the correct answer. Alright, next question बेटा NEET 2017 का है। A thin prism having a refracting angle 10 angle, angle कितना है 10 degree, is made of glass refractive index 1.42. This prism is combined with the another thin prism of refractive index 1.7. The combination produce the dispersion without deviation. The refracting angle of second prism would be. देखो बेटा डेविएशन नेट क्या है बेटा जीरो है, तो देखो हमारे पास कुछ इस तरह से एक प्रिज्म होगा, ऑलराइट, इस तरह से क्या है एक प्रिज्म है। अब ये लाइट यहाँ से आया, ठीक है ना, और ये इस तरह से आपके पास चला गया, करेक्ट है क्या। अब देखो यहाँ भी क्या होगा, एक आपके पास क्या होगा, इस तरह से आपके पास कोई प्रिज्म होगा, है ना। जैसे ये लाइट यहाँ आया वैसे ये लाइट इस तरह से हो गया, यानी कह लो तो ये वाला जो इंसिडेंट लाइट है आपका और ये जो इमरजेंट लाइट है इसमें कोई भी डेविएशन वगैरह नहीं हुआ है ना। तो ये हमारे पास इसका जो प्रिज्म एंगल है वो कितना है 10 डिग्री, और इसका प्रिज्म एंगल आपको नहीं दिया है, आपको प्रिज्म एंगल निकालना है। तो इसको हम लोग क्या मान लेंगे बेटा, इसको हम लोग क्या मान लेंगे, ए डैश मान लेंगे, करेक्ट है क्या। अब देखो यहाँ ध्यान से कि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.42 और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.7। तो इसका डेविएशन निकालते हैं बेटा, जितना ये डेविएट किया होगा, जितना ये डेविएट किया होगा उतना ही डेविएशन, उतना ही डेविएशन इसको करना होगा, ताकि नेट डेविएशन क्या हो जाए जीरो। तो सबसे पहले इसका डेविएशन निकालते हैं डेल्टा वन, इसका कितना निकालेंगे डेल्टा टू, और डेल्टा वन जो होगा वो डेल्टा टू के बराबर होगा, तभी तो नेट डेविएशन क्या होगा हमारा जीरो। डेल्टा वन का फॉर्मूला होता है mu minus one into A, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर आ, जो वैल्यूज़ है वो पुट करेंगे तो ये आ जाएगा one point four two माइनस ऑफ वन और रिफ्रैक्टिव एंगल्स कितना है यानी प्रिज्म एंगल कितना है बेटा दस। अब बताओ डेल्टा टू को क्या लिखेंगे, म्यू माइनस वन यानी वन पॉइंट, इसको क्या लिखेंगे mu minus one into A dash, ठीक है ना। अब देखो यार one point seven minus one और ए डैश का हमको वैल्यू निकालना है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर टू, ठीक है ना, जीरो पॉइंट फोर टू आ जाएगा, इंटू कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा, और ये zero point seven into A dash आ जाएगा। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा four point two upon zero point seven, ठीक है ना। तो ए डैश कितना आ जाएगा, ए डैश आ जाएगा बेटा यहाँ से सिक्स डिग्री। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, option number first six degree is the correct answer. Next सवाल है बेटा एम्स 2016 का, as shown in the figure light P enters to the slab of an angle 60 degree with normal and inside slab Q makes total internal reflection, the minimum angle, the minimum refractive index of the slab, यानी स्लैब का आपके पास क्या पूछा हुआ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा हुआ है। बहुत बढ़िया। तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया बेटा, ये एंगल ऑफ क्या हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया, ये एंगल ऑफ क्या हो गया, रिफ्रैक्शन। अगर हम यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाएंगे, ये हो गया हमारा एयर, ये क्या हो गया एयर, और इसको हम लोग क्या मान लेते हैं बेटा, इस स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना मान लेते हैं, म्यू मान लेते हैं। तो अगर स्नेल्स लॉ लगाएंगे तो क्या लिखेंगे बेटा, क्या होता है Snell's law, mu one sine I mu two sine of R, इतना होता है, बोलो करेक्ट, ठीक है ना। अब आते हैं हम लोग, अब हम लोग आते हैं बेटा इसके वैल्यूज पे। म्यू वन का वैल्यू कितना रखेंगे वन, साइन आई का वैल्यू कितना रखेंगे सिक्सटी, तो साइन सिक्सटी कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और म्यू टू का वैल्यू हम लोग क्या ले लिए हैं बेटा म्यू, और यहाँ पे साइन आर का वैल्यू हम लोग सिंपली क्या ले लेंगे, आर ले लेंगे। तो यहाँ से root three by two mu sine of R आया, ये हमारा पहला इक्वेशन हो गया, करेक्ट है क्या, this is our first equation. अब देखते हैं बेटा यहाँ पे इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, हमारा टी आई आर हो रहा है, तो इसका मतलब ये एंगल कितना होना चाहिए बेटा थीटा सी, और थीटा सी होना कितना चाहिए, देखो यहाँ ध्यान से, अगर ये आर है और यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये नॉर्मल, ये नॉर्मल है तो ये बनाएगा 90 डिग्री, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 90 माइनस आर, और ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल क्या होगा, इक्वल होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो हम क्या कह सकते हैं बेटा, theta C is equal to 90 minus R, बोलो करेक्ट है क्या। अब थीटा सी का वैल्यू क्या होता है, साइन इनवर्स, ठीक है ना, mu rarer upon mu denser, mu rarer कितना है बेटा वन, म्यू डेंसर कितना है म्यू, करेक्ट है क्या। और यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे 90 माइनस ऑफ आर, क्या इसी को मैं one upon mu, one upon mu, mu rarer upon mu denser होता है ना, ठीक है। तो ये न, साइन कितना आ जाएगा, sine of 90 minus R, sine inverse इधर आएगा तो राइट साइड आएगा तो साइन 90 माइनस आर कितना हो जाएगा, कॉस ऑफ आर, करेक्ट है क्या।
देखो ध्यान से, कॉस ऑफ आर इतना आ गया, हमको निकालना क्या है बेटा, म्यू निकालना है। तो एक काम करते हैं बेटा, यहाँ साइन आर आ रहा है और यहाँ पे कॉस आर आ रहा है, तो क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देंगे, यानी इसको इक्वेशन नंबर टू माने, इसको क्या कर दिए इस तरह से माने। तो इक्वेशन नंबर वन को अगर हम स्क्वायर करें तो ये कितना आ जाएगा, three upon four mu square is equal to sine square, sine square R लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर आर हो गया है ना। म्यू स्क्वायर को इधर नीचे लेके आ गए, ये हमारा इक्वेशन नंबर कुछ हो गया, मान लेते हैं वन डैश मान लेते हैं, ठीक है। इसको जब स्क्वायर करेंगे तो ये कितना आएगा, one upon mu square is equal to cos square R, ये हमारा टू डैश हो गया। कितना हो गया, टू डैश हो गया। अब देखो दोनों को क्या करो बेटा, ऐड कर दो, दोनों को इक्वेशन को क्या करना है, ऐड करना है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon mu square common ले लिए, आ जाएगा three upon four plus of one, और ये sine square R plus cos square R का वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा, वन हो जाएगा। यहाँ से वन अपॉन म्यू स्क्वायर आ जाएगा सेवन अपॉन फोर, ये इस तरह से आएगा seven upon four is equal to one, is equal to one, is equal to one, correct है क्या, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, तो म्यू स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा, म्यू स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा कितना, म्यू स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा, आ, देखो यहाँ ध्यान से, उस तरफ लेके जाएंगे तो ये कितना आएगा फोर, और आ, उस तरफ लेके जाएंगे तो ये कितना आएगा सेवन। ये वन अपॉन म्यू स्क्वायर का वैल्यू है, तो म्यू स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा कितना, सेवन अपॉन फोर। तो यहाँ से म्यू का वैल्यू कितना आ जाएगा, seven root seven upon two, correct है क्या। तो यहाँ से इसका वैल्यू आ जाएगा one point three two approximately. तो ऑप्शन कौन सा है, one point three two, option number third is the correct answer.